है आपका civil servicePur यूट्यूब चैनल में। सो गाइज, आज का हमारा टोटल टॉप फाइव current affairs का ये सेगमेंट है। सो आई होप कि आप इसको एंजॉय करेंगे और जो क्वेश्चंस के फॉर्मेट में हमारे करंट अफेयर रिसोर्स रहते हैं वो थोड़ा सा समय को बचाते हैं। और ऐसा नहीं है कि सिर्फ क्वेश्चंस पे हम डिपेंडेंट रहते हैं, सिर्फ क्वेश्चन से की परिधि के अंदर ही बात करते हैं। जितने भी डायमेंशंस की पॉइंट यूज होते हैं उस पर मैक्सिमम बात करने की कोशिश की जाती है। क्यों? क्योंकि एग्जामिनर ही जानता है कि पेपर में क्या आने वाला है, हमें बिल्कुल नहीं पता होता। तो हम अपनी तरफ से प्रॉपर प्रयास करते हैं कि इस डायमेंशन से आया तो हमारा आंसर ये होना चाहिए, इस डायमेंशन से आया, यानी कि जो भी हमारी नज़रों के सामने की पॉइंट रहते हैं पूरा का पूरा कोशिश ये करते हैं कि उनके बारे में बात किया जाए। सो स्टार्ट करते हैं। टोटल पाँच क्वेश्चन, जिसमें से हमारा आज का पहला क्वेश्चन है, कौन सी संस्था annual status of education report, इसको एसर के नाम से भी जानते हैं, जारी किया जाता है? तो ये प्रथम है, ये एनजीओ है, ये एनजीओ है, ओके। और इसका जो स्थापना हुआ था, सो स्थापना इसका उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में हुआ है और ये एक एनजीओ है। सबसे बड़ी बात यह है कि अभिनव शिक्षण संगठन भारत में शिक्षा के गुणवत्ता के सुधार के लिए बनाया गया था ये, ठीक है। सो ये शिक्षा सुधार के लिए रिपोर्ट जारी करती है, उनकी कमियों के बारे में बताती है, क्या अच्छाइयाँ ये भी बताती है। सो प्रथम एक एनजीओ है, सो कन्फ्यूज़न नहीं होना। अब इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, उसके बाद हम बात करते हैं असर के बारे में। So annual status of education report ASER 2022 NGO Pratham द्वारा जारी की गई है। इस रिपोर्ट के अनुसार छात्र नामांकन पूर्व महामारी के स्तर से अधिक हो गया है, यानी यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की बातें की जा रही हैं। रिपोर्ट में हालाँकि चेतावनी दी, दी है कि कई वर्षों के सुधार को पीछे छोड़ते हुए पढ़ने और अंकगणित में मूलभूत कौशल के लिए सीखने की खाई चौड़ी हो गई है, ठीक है। सो ये है रिपोर्ट के बारे में। अगर रिपोर्ट के बारे में आ जाता है बैकग्राउंड से क्वेश्चंस के असर के बारे में बताइए, या इसका जो भी किसी भी एंगल से एनालिसिस पूछ लेता है तो हम उसको थोड़ा सा जान लेते हैं। देखिए जो असर है ना, वो annual status of the education report के बारे में बातें करता है, ठीक है। और भारत में हर साल राष्ट्रीय स्तर पर घरों में किए जाने वाला यह सर्वेक्षण है जो कि यह बताता है और यह पता लगाता है कि क्या बच्चे विद्यालय में नामांकित हैं और क्या वह सीख रहे हैं, क्लियर। और ये जो असर है ये 2005 से हर साल आयोजित किया जाता है। और हमने फाउंडेशंस की बात कर ली कि प्रथम एनजीओ, इसका नाम है प्रथम एनजीओ, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड पर आते हैं।
भारत किस देश में अपने संविधान में तेरहवें संशोधन को लागू करने का आग्रह करता रहा है? मैं रिपीट कर रहा हूँ, भारत किस देश से अपने संविधान में तेरहवें संशोधन को लागू करने का आग्रह करता रहा है? सो राइट आंसर है श्रीलंका। सो भारत श्रीलंका से उन्नीस सौ सत्तासी के भारत श्रीलंका समझौते के बाद लाए गए तेरहवें संविधान जो संशोधन को लागू करने का आग्रह करता रहा है। श्रीलंका के राष्ट्रपति रानिल विक्रमसिंघे ने कहा कि सरकार तेरहवें संशोधन लागू करेगी जो अल्पसंख्यक तमिल समुदाय को सत्ता के हस्तांतरण का प्रावधान करता है। तो आप ये जो तेरहवां संशोधन है, अमेंडमेंट है, इसका जो सब्जेक्ट है वह है कि जो अल्पसंख्यक तमिल समुदाय है उनको सत्ता के हस्तांतरण का प्रावधान करता है। सो ये है तेरहवां संशोधन, ठीक है। उन्होंने यह भी बताया कि सभी समुदायों की शिकायतों को दूर करने के लिए एक सामाजिक न्याय आयोग की स्थापना की जाएगी। और श्रीलंका का कैपिटल कहाँ पे है? तो कैपिटल है श्री जयवर्धनपुरा कोट्टी। आप याद रखेंगे इसको, श्री जयवर्धने जयवर्धनेपुरा कोट्टी। बहुत लोग कोलंबिया बता देते हैं, तो भैया याद रखना ऐसा कुछ नहीं है, श्री जयवर्धने पूरा कोट्टी है। और श्रीलंका का सेक्स रेशियो कितना है? तो श्रीलंका का जो सेक्स रेशियो है 91.96 मेल मेल्स पर 100 फीमेल, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसका यूज़ तो नहीं था, लेकिन श्रीलंका की बात हो रही है तो जब हमारे पड़ोसी कंट्री या किसी भी ऐसे कंट्री का चर्चा हो तो उसके बारे में वो भी थोड़ा सा जान लेना चाहिए। क्या पता कल परसों कोई और न्यूज़ आए तो उस दिन भी जान लेंगे, तो हमारा रिवीजन भी हो जाएगा और हमें एक अपने पड़ोसी देश के बारे में, पड़ोसी राज्य के बारे में एक अच्छी जानकारी भी हो जाती है, ठीक है। यहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी कितनी है? पॉपुलेशन डेंसिटी की अगर बात करें, ठीक, तो श्रीलंका की जो पॉपुलेशन डेंसिटी है वह है 2018 के अनुसार तीन सौ बत्तीस, तीन सौ बत्तीस, ठीक है, क्लियर। अब इंडिया की बात करें कंपेरिजन में 2011 के अनुसार तो इंडिया का था तीन सौ बयासी और 2023 के अनुसार अगर हम बात करें तो 434 है, ठीक है। सो 2023 के अनुसार अगर हम इंडिया की बात करें तो चार सौ, चार सौ चौंतीस है और 2011 के अनुसार तीन सौ बयासी है, ठीक है, पर स्क्वायर किमी। क्लियर।
अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पे। किस वित्तीय सेवा कंपनी ने भारत में अपने गर्ल्स फॉर टेक कार्यक्रम के नए चरण की घोषणा की है? तो राइट आंसर है मास्टर कार्ड। या आप ट्रेंडिंग क्वेश्चंस रहने वाला है एग्जाम के लिए, तो प्लीज़ आप इसको माइंड करना। मास्टर कार्ड ने भारत में अपने प्रमुख for girls for G girls girls for tech कार्यक्रम के नए चरण की घोषणा की है, जिसमें तमिलनाडु के तीस सरकारी स्कूल की दस हज़ार आठ सौ से अधिक लड़कियों को लाभ होगा। यह योजना मास्टर कार्ड इम्पैक्ट फंड द्वारा समर्पित है। तो ये आप याद रखना, ठीक है, कि मास्टर कार्ड इम्पैक्ट फंड, ठीक है, द्वारा समर्पित है और अमेरिका इंडिया फाउंडेशंस के साथ साझेदारी में चलती है। ओके, सो ये भी आ सकता है कि ये जो फंड है किनकी साझेदारी से, तो इंडिया और अमेरिका के साझेदारी से चलती है। कार्यक्रम के विस्तार का लक्ष्य 2024 तक देश भर के अतिरिक्त एक लाख छात्राओं तक पहुंचना है, ताकि उन्हें विज्ञान, प्रौद्योगिकी, इंजीनियरिंग, गणित की शिक्षा लेने के लिए प्रोत्साहित किया जा सके। ओके, सो इसमें कुछ एक्स्ट्रा बताने वाला है नहीं, तो हम इतना तक सीमित रहते हैं। क्वेश्चन नंबर चार में आते हैं। किस देश की जनसंख्या इकसठ वर्षों में पहली बार लगभग आठ लाख पचास हज़ार की गिरावट के साथ कमी आई है? सो राइट आंसर है चाइना। इकसठ वर्षों में पहली बार चीन की जनसंख्या में गिरावट आई है। दुनिया में सबसे अधिक आबादी वाले देश और भारत, जो कि दुनिया की दूसरी सबसे अधिक आबादी वाला देश है, के बीच में बीच का जो अंतर है वो 40 मिलियन यानी 4 करोड़ से भी कम लोगों तक सीमित हो गया है। ओके, अब चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पे। भारत में दिसंबर 2022 में थोक मूल्य मुद्रास्फीति कितनी रही है? सो 4.95। ओके, अखिल भारतीय थोक मूल्य सूचकांक यानी wholesale price index, okay, wholesale price index, देखिए एक होता है डब्ल्यू पी आई, एक होता है सी पी आई, एक होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, एक होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। इसके बारे में आज हम डिटेल में बात करेंगे। आज के बाद जब भी डब्ल्यू पी आई और सी पी आई की बात होगी तो आई होप कि अगर आप ये वीडियो देखे हैं और ये क्वेश्चंस के एनालिसिस देखे हैं तो आई होप कि आप इसमें बहुत कंफर्ट फील करेंगे इसका आंसर बताने में और इसके बारे में बताने में, ठीक है। सो डब्ल्यू आई पर आधारित मुद्रास्फीति की वार्षिक दर 2000 दिसंबर 2022 के महीने के लिए चार दशमलव नौ पाँच प्रतिशत है। नवंबर 2022 में यह आंकड़ा पाँच दशमलव आठ पाँच परसेंट दर्ज किया गया था। ओके, अब थोड़ा सा आपको ध्यान देना है। अब हम बात कर लेते हैं सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के बारे में। देखिए जो भारत है ना, भारत ज़्यादातर अब इस्तेमाल करता है सीपीआई का। ओके, जो भारत है अब इस्तेमाल करता है किसका? सीपीआई का, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स का। ठीक है, अब इसमें क्या-क्या आता है और डब्ल्यूपीआई में क्या-क्या आता है, अगर हम उसको जान लेते हैं तो हमें भी यह कंफर्म हो जाएगा कि आखिर इसका यूज क्या है और इनका इस्तेमाल क्यों किया जाता है, आखिर किस चिड़िया का नाम है ये। ठीक है, देखिए जो सीपीआई है इसमें क्या होता है कि food and primary, food and primary को कवर कितना करता है? लगभग साठ परसेंट, अप्रॉक्स की बात है ये, ठीक है, अप्रॉक्स। फ्यूल एंड कितना इस्तेमाल करता है? तो फ्यूल एंड पावर को यह इस्तेमाल करता है लगभग आठ परसेंट अप्रॉक्स। अदर, अदर को कितना करता है? थर्टी टू परसेंट, ठीक है, जिसमें rent, okay, rent ETC, okay. अब डब्ल्यूपीआई की बात करते हैं, जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है, ठीक है, डब्ल्यूपीआई, इसको हम बास्केट वेटेज बोलें, ठीक है, बास्केट वेटेज बोलें अगर, तो अप्रॉक्स परसेंटेज की अगर बात करें, ठीक है, तो जो मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट है वो सिक्सटी फाइव परसेंट, ठीक है, मैन्युफैक्चर जो प्रोडक्ट है सिक्सटी फाइव परसेंट, प्राइमरी जो आर्टिकल्स हैं फूड्स बीस परसेंट, ठीक है, यानी फूड की बातें की जा रही हैं तो बीस परसेंट को कवर करता है। फ्यूल एंड पावर पंद्रह परसेंट, फ्यूल एंड पावर कितना, लगभग पंद्रह परसेंट को कवर करता है। अब आप इन दोनों को देखिए कि फ्यूल एंड पावर यहाँ पर आठ परसेंट है, यहाँ पर पंद्रह परसेंट है, ठीक है, सॉरी यस, ठीक है। अदर्स यहाँ पर थर्टी टू परसेंट है, ठीक, जो फूड एंड प्राइमरी है यहाँ पे साठ परसेंट है, ठीक है, फूड एंड प्राइमरी यहाँ पर साठ परसेंट है। तो अब आप यहाँ से ये चार्ट देख करके अनुमान लगा सकते हैं कि किसका हमें इस्तेमाल करना चाहिए, कहाँ से एग्जैक्ट महंगाई की पता चलेगी, ठीक है। सो इसीलिए इंडिया में जो सीपीआई है, सीपीआई का इस्तेमाल किया जाता है महंगाई को मापने में, ठीक है। क्योंकि सिंपल सी बात है कि अब जो ग्रामीण व्यक्ति है उसको होलसेल के प्राइस से क्या मतलब, भाई मेन कंज्यूमर तक जो सामान आ रहा है वो इम्पैक्ट पहुंचाएगा ना हमारे इकोनॉमी पे, हमारे खर्चे पे, हमारे रिसोर्स पे, ठीक है। सो इंडिया में सीपीआई का इस्तेमाल किया जाता है। और एक बात और कही जाती है कि जो महंगाई है, ठीक है, महंगाई जो है वह प्लस छः परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अगर हम महंगाई की बात करें तो छः परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और दो परसेंट से कम भी नहीं होना चाहिए, दो परसेंट से कम भी नहीं होना चाहिए। यहाँ तक बात समझ में आई, ठीक है। और महंगाई बढ़ती है, अगर महंगाई बढ़ती है तो हमारा जो देश का जीडीपी है वह भी बढ़ता है, और महंगाई जब घटता है तो जीडीपी भी देश की घटती है। क्लियर? आप याद रखना इसको। अब हम आते हैं क्वेश्चंस पे। सो देखिए, क्वेश्चंस में अगर ये पूछ लेता है, ठीक है, कि जो डब्ल्यूपीआई है और सीपीआई की जो बात है वह किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है, तो वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय द्वारा, ठीक है, यानी ministry of commerce and industry के आर्थिक सलाहकार ऑफिस ऑफ इकोनॉमिक एडवाइज़र के कार्यालय द्वारा प्रकाशित होता है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे डब्ल्यूपीआई की बात हो रही है तो डब्ल्यूपीआई जो है वह वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के आर्थिक सलाहकार यानी office, office of इकोनॉमिक एडवाइज़र एडवाइज़र के कार्यालय द्वारा प्रकाशित होता है। ठीक है, थोक स्तर पर सामानों की कीमतों का आकलन करता है और डब्ल्यूपीआई में लगभग लगभग 700 प्लस वस्तुओं को मापा जाता है मापा जाता है। देखिए, इंडिया आज के समय में सीपीआई का इस्तेमाल इसलिए कर रहा है क्योंकि ये थोक के स्तर पे पैरामीटर तय करता है और जो सीपीआई है ना वह कंज्यूमर के स्तर पर पैरामीटर को तय करता है। तो सिंपल सी बात है कि जो कंज्यूमर तक जुड़ा है बास्केट, हम उसकी बात करेंगे, वो ज़्यादा सही चीज़ों को बता पाएगा। ठीक है, क्लियर। अब अगर हम डब्ल्यूपीआई की बात करें तो डब्ल्यूपीआई में स्वास्थ्य, शिक्षा, परिवहन, पर्यटन आदि जैसी सेवाओं को शामिल नहीं किया जाता है। यही सबसे बड़ा बड़ा कारण है कि हम सीपीआई के पक्ष में रहते हैं। ठीक है, अगर हम डब्ल्यूपीआई की बात करें तो डब्ल्यूपीआई में देखिए स्वास्थ्य, शिक्षा, परिवहन परिवहन, पर्यटन पर्यटन जैसी सेवा जैसी सेवा को शामिल नहीं किया जाता। ठीक है, जबकि सीपीआई करता है शामिल। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई। और जो ये WPI WPI and CPI है, ये क्या है अगर आपसे आता है तो आप बताएंगे कि महंगाई को मापने का एक तरीका है। ठीक है, महंगाई को मापने का यह तरीका है। ठीक है, भारत में सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा मुद्रास्फीति को मापा जाता है। ये मस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हो सकता है, तो प्लीज़ आप माइंड रखना कि सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय, कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय।
कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा मुद्रास्फीति को मापा जाता है। ओके, अब मुद्रास्फीति की बात आई है तो मुद्रास्फीति क्या है? ओके, मुद्रास्फीति क्या है? तो देखिए, जब वस्तु के मूल्य में वृद्धि होती है, ओके, जब वस्तु के मूल्य में वृद्धि होता है, यहाँ तक बात समझ में आया, तो मूल्य में जब कमी आती है, ठीक है, मुद्रा के मूल्य में कमी आती है तो इसको हम मुद्रास्फीति कहते हैं। इसको मुद्रास्फीति कहते हैं, ठीक है। अक्सर जब हम पढ़ाई की शुरुआत कर रहे होते हैं, देखिए बस लास्ट होने वाला छोटा सा एक कॉन्सेप्ट बताएंगे कि जब पढ़ाई की हमारी शुरुआत होती है तो कहते हैं कि भाई जब महंगाई है तो सरकार नोटों को क्यों नहीं छाप देती, आरबीआई नोटों को बहुत ज़्यादा प्रिंट क्यों नहीं कर रही, बांट करके अपनी महंगाई को ख़त्म कर ले, अपने घाटे को ख़त्म कर ले, अपने उधार को ख़त्म कर ले, लोगों को पैसा बांट दे। देखिए होता क्या है कि यदि हम अधिक मुद्रा छापते हैं, ठीक है, जब मुद्रा हम अधिक छापेंगे तो आप अपने से एक बात बताना कि भाई हमारे पास एक हज़ार रुपये आ चुके हैं, ठीक है, एक हज़ार रुपये आ चुके हैं, तो हम अपने ज़रूरत के सामान को लेने के लिए कहाँ जाएंगे? मार्केट में जाएंगे ना, ठीक। यहाँ पर जो दुकानदार है, ठीक है, इसके पास भी एक हज़ार रुपये आ चुके हैं, ठीक। अब एक बात बताओ, फर्स्ट ऑफ ऑल कि एक काम नहीं करना चाहेगा, ठीक, चलो अगर काम भी कर रहा है, और मजदूर जो है उसके पास भी एक हज़ार रुपये आ गए हैं, तो ये बताना कि खरीदने वाले के पास भी एक हज़ार रुपये हैं, दुकानदार के पास भी एक हज़ार रुपये हैं, और जो मज़दूर है उसके पास भी एक हज़ार रुपये हैं। तो मज़दूर के पास जब पैसे हैं एक हज़ार रुपये, तो वो खुद सामान को खरीद के खाएगा ना, वो काम क्यों करेगा?
बात को समझिए, ठीक है। तो जब सब लोग सामान को खरीदना चाहते हैं, खाना चाह रहे हैं, कोई काम नहीं करना चाह रहा है, उसका कारण क्या है? क्योंकि किसी के पास पैसे की कमी नहीं है, सबको पैसे वितरित किए जा चुके हैं। तो जब कोई काम नहीं करेगा तो यहाँ पर क्या होता है, जो सामान है अब उस सामान को खरीदने के लिए कंपटीशन बढ़ेगा। दुकानदार बोलेगा कि जो बिस्किट पाँच रुपए की आती है वो हम अब सौ रुपए का बेचेंगे, ठीक है। यानी कि डिमांड बढ़ चुकी है और आपूर्ति घट चुका है। तो ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल हो गया मुद्रास्फीति का, ठीक है। तो यही कारण है, यही कारण है कि सरकार या आरबीआई कभी भी नोट प्रिंट के बारे में, करेंसी प्रिंट के बारे में नहीं सोचता है। और हमारी जो धारणा होती कि महंगाई है तो नोट, नोट क्यों नहीं छाप रहे हैं। भाई जब हमारे पास पैसे एक अच्छे मात्रा में आ जाएंगे, सबको एक अच्छे मात्रा में पैसा वितरित हो जाएगा, तो काम कोई नहीं करना चाहेगा, सिर्फ लोग सेवा लेना चाहेंगे। और वो सेवा देगा कौन, ठीक। तो यही कारण है कि हम करेंसी प्रिंट नहीं करते हैं और इसका यही कॉन्सेप्ट है। सो एवरीबॉडी, I hope कि आप इंजॉय किए होंगे इन पांच क्वेश्चनों में। अगर कोई इसमें कमी है तो प्लीज़ आप इसमें अपनी सलाह भी दे सकते हैं। सो I hope कि आप इसको एंजॉय किए होंगे। Thank you so much for watching.